स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और बहुत ही मज़ेदार वीडियो में। क्लास टेंथ एग्जाम वाले जितने भी विद्यार्थी हैं objective को लेकर बड़ा ही टेंशन में रह रहे हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म पर Science objective का वीडियो डेली बाय डेली अब अब अपलोड हो रहा है। अभी तक आप उस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो देख लीजिएगा। आपकी क्लास टेंथ, आपकी जो क्लास टेंथ है ना, Science का तो टेंशन ही छोड़ देना है। क्यों? क्योंकि Gyapan Academy एक नए प्लेलिस्ट, Gyapan Academy के ही चैनल पर आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पर जाइएगा, class tenth science objective exam 2025 के नाम से जो प्लेलिस्ट बनाया है Gyapan Academy, इसमें Science का प्रत्येक चैप्टर का वीडियो डेली बाय डेली अपलोड हो रहा है। आज हम लोग क्या करने वाले हैं, केमिस्ट्री का, सुनिएगा, केमिस्ट्री का तीसरा लेसन धातु एवं अधातु से रिलेटेड जितना भी objective हो जाने वाला है सबका जो है ना objective करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा कि ये objective वन लाइनर है। क्या है? वन लाइनर है। और इस वन लाइनर objective के बाद फिर से हम लोग जो objective सीरीज लेकर के आएंगे, मैराथन क्लास चलाएंगे, उसमें ऑप्शन रहेगा, उसमें चार ऑप्शन रहेगा, जिसमें से आपको एक क्या करना होगा, पिक आउट करना होगा, और वो लाइव के थ्रू हम लोग कराएंगे। तो चलिए बिना देर के हम लोग धातु एवं अधातु नामक चैप्टर से जितना भी objective बन जाने वाला है उसको भी देख लेते हैं।
तो यहाँ पर बात करते हैं lesson 3 केमिस्ट्री का, जो कि इससे जितना भी objective बन जाने वाला था पूरा का पूरा objective आपके दिमाग में फिट हो जाने वाला है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं चैप्टर का नाम क्या है भाई, धातु एवं अधातु, यानी Metal_nonmetal। तो देखते हैं पहला प्रश्न क्या बोल रहा है कि किन धातु को किरोसिन में डुबा कर रखा जाता है। भाई किरोसिन में डुबा कर इसलिए रखा जाता है ताकि वायु के संपर्क में आकर वो आग न पकड़ ले। तो इसमें आप देख सकते हैं कि सोडियम है, पोटेशियम है और लिथियम है। और इसका ट्रिक है याद करने का, कैसे याद कर सकते हैं, नकली, ठीक है ना, नकली याद रखिएगा, ठीक है ना। और एक और ट्रिक आपके दिमाग में फिट करना चाहते हैं इसी ट्रिक के माध्यम से, अगर आपसे पूछे कि कौन सा ऐसा धातु है जो अति मुलायम की कैटेगरी में आता है, तो आप कह सकते हैं कि सोडियम, पोटेशियम और लिथियम आता है। और उसका भी ट्रिक यही लागू होगा कि सोडियम, पोटेशियम, लिथियम का नकली, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है, तो अल्युमिनियम का, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिएगा कि कौन सा धातु वायु से अभिक्रिया नहीं करते, तो भाई सोना, चांदी। और ऐसा क्यों? क्योंकि इसका जो है ना अभिक्रियाशीलता श्रेणी में अगर देखा जाए तो सबसे कम अभिक्रियाशील धातु की कैटेगरी में ये आता है, इसलिए ये कभी भी, माने ये लिस्ट रिएक्टिव मेटल है, that is why कि ये कभी भी वायु और मतलब नमी के संपर्क में आकर के ये अपने चमक को खोता नहीं है, that is why कि इसको ज्वेलरी में इस्तेमाल किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि कौन सा लवण समुद्री जल में पाया जाता है, तो N A C L, sodium chloride.
अगला प्रश्न देखेंगे, कौन सी धातु साधारण ताप पर द्रव रूप में पाई जाती है? तो मरकरी है, जो मतलब कमरे के तापमान पर भी जो है ना ये पारा जो है ये मरकरी है जो क्या होता है द्रव अवस्था में पाई जाती है। अगला प्रश्न क्या करें कि कौन सी धातु अम्लराज के अलावा किसी अन्य अम्ल से नहीं घुलती? तो वो हो सकता है सोना, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगला प्रश्न देखेंगे सातवां नंबर, किस विधि द्वारा लोहे की कढ़ाई को जंग लगने से बचाया जा सकता है? तो भाई जस्ते की परत चढ़ी यानी जस्तीकरण के द्वारा, यानी जस्तीकरण एक ऐसा प्रोसेस है जिसके द्वारा कढ़ाई पर एक लेपन चढ़ा करके कढ़ाई को जंग लगने से बचाया जा सकता है। अगला प्रश्न है कि खाद्य पदार्थ वाले कनस्तर यानी कि बर्तन पर टीन का लेप चढ़ाया जाता है, जस्ता का लेप नहीं, क्योंकि जस्ता जो होता है ना वो टीन से अधिक क्रियाशील होता है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, देखिए खाद्य पदार्थ वाले कनस्तर पर टीन का लेप चढ़ाया जाता है, टीन का लेप चढ़ाया जाता है, जस्ता का नहीं। क्यों? क्योंकि जस्ता जो होता है ना वो टीन से अधिक अभिक्रियाशील होता है, ठीक है ना, जस्ता टीन से अधिक अभिक्रियाशील होता है, इसीलिए उस पर लेप जस्ता का नहीं चढ़ाया जाता है, टीन का चढ़ाया जाता है, ठीक है। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं, नौ नंबर, सोडियम और क्लोरीन के बीच अभिक्रिया होने पर सोडियम परमाणु एक इलेक्ट्रॉन खोकर धनायन बनाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या कह रहा है भाई, कह रहा है कि सोडियम और क्लोरीन के बीच अभिक्रिया होने पर क्या होता है, सोडियम परमाणु एक इलेक्ट्रॉन खोकर धनायन बनाता है। तो यार ये क्वेश्चन में कोई बहुत ज़्यादा दम नहीं, लेकिन फिर भी इसको लिख लिया गया है। आयनिक यौगिक के उदाहरण क्या है? तो भाई केसीएल, ये भी कोई ख़ास प्रश्न नहीं है, लेकिन फिर भी लिख दिया गया, मतलब मैं एक भी प्रश्न नहीं छोड़ा हूँ। पीतल कौन सा धातु है भाई? मिश्र धातु है भाई, ठीक है ना। अगला बात करते हैं अल्मोनियम ऑक्साइड एक क्या है, अल्मोनियम यानी एल टू ओ थ्री एक ऑक्साइड है, क्या चीज़? उभयधर्मी। तेरह नंबर प्रश्न है कि सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किस विधि के द्वारा किया जाता है? सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किस विधि द्वारा किया जाता है? तो फेन उत्प्लावन विधि के द्वारा किया जाता है। चौदह नंबर प्रश्न है कि एल्युमिनियम का निष्कर्षण किस विधि के द्वारा किया जाता है? तो विद्युत अपघटन के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, फिटकरी का व्यवहार पानी शुद्ध करने के लिए किया जाता है क्योंकि, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी आंसर दिया है, यह कीटनाशक तथा जलीय पदार्थ है, यानी कि पानी में जब फिटकरी आप डालते हो तो क्या करता है, कहीं ना कहीं से पानी को शुद्ध बनाने में मदद करता है, और ये मतलब मान के चलिए पानी में आए बैक्टीरिया को ये नष्ट करता है और जल को शुद्ध बनाता है। यहाँ पर देखिएगा, तप्त लोहे पर जलवाष्प की अभिक्रिया से हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है और बनता है क्या चीज़, फेरस ऑक्साइड, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न सत्रह नंबर, लोहे का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क कौन है? तो लोहा हेमाटाइट है। अठारह नंबर है फेरस क्लोराइड है, हरा लवण, ठीक है ना। एंटीमनी है उपधातु। एकदम वन लाइनर क्वेश्चन पूरे अपने दिमाग में बैठा लीजिए।
ऑप्शन कोई भी हो आंसर यही होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा भूपर्पटी पर सबसे अधिक पाए जाने वाले धातु है एल्युमिनियम। इक्कीस नंबर में सिनेबार किस धातु का है इसका, तो पारा। बाईस नंबर है स्टेनलेस स्टील कौन सा धातु है, तो भाई मिश्र धातु। मतलब मैं जितना भी वन लाइनर क्वेश्चन आपके बीच शेयर कर रहा हूँ, ये आपको स्क्रीन पर ताकने और झांकने की ज़रूरत नहीं है, बस इस मोबाइल को ऑन करके और वीडियो को चला करके अपने कान के पास रख दीजिए। जितना क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ और आंसर बता रहा हूँ आपके दिमाग में धीरे धीरे सब फिट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे तेईस नंबर, अयस्क में उपस्थित अशुद्धियों को कहा जाता है क्या चीज़, धातु मिश्रण। चौबीस नंबर है स्टेनलेस स्टील किन धातुओं का मिश्र धातु है, तो निकल और क्रोमियम का। श्वेत फास्फोरस चमकता है अंधेरा में भाई। धोवन सोडा एक अणु में जल के अणु होते हैं दस, ठीक है ना, धोवन सोडा। वहीं एन एच एस, ठीक है ना, sodium bicarbonate ten H two O, ठीक है ना, तो टेन एच टू दस बाल्टी पानी से आपको याद होना चाहिए धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र। किस धातु का उपयोग थर्मामीटर में होता है, तो भाई पारा का। जर्मन सिल्वर में रहता है तांबा, निकल, जस्ता, ठीक है। अब बात करते हैं उनतीस नंबर प्रश्न, एकदम झटपट। खाने वाला सोडा का उपयोग होता है अग्निशामक यंत्र में। एफ ई ओ, ठीक है ना, एफ ई ओ थ्री हो सकता है, ठीक है ना, में लोहे की, ठीक है ना, संयोजकता है टू, ठीक है। अगला बात करते हैं इथुरेलियम एल्युमिनियम का एक क्या है, मिश्र धातु है। उसके बाद से है फास्फोरस कौन सा रूप जंतु जीवन के लिए घातक है, तो वो है श्वेत फास्फोरस, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखेंगे फास्फोरस कौन सा अपरूप अधिक क्रियाशील है, तो वो हो सकता है श्वेत फास्फोरस। अगला प्रश्न है कौन से धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है, तो मैं बताया हूँ ऑलरेडी, अभी इस सेशन को जैसे ही स्टार्ट करा था, जिस अभी जैसे ही स्टार्ट किया मैंने इस लेक्चर को, कि मैंने बताया कि सोडियम पोटेशियम लिथियम का एक ट्रिक बनता है नकली, नकली, और नकली है तो जाहिर सी बात है कि धातु का एक मुलायम वाला अपवाद वाली कैटेगरी में आता है, तो नकली यानी नकली से याद रखिएगा सोडियम पोटेशियम लिथियम जो इसको मतलब जो है ना अति मुलायम की कैटेगरी में रखा जाता है, ये धातु की कठोरता का अपवाद है और इसको चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। अगला प्रश्न देखेंगे किसी भी धातु को पतले तार में परिवर्तित करने की प्रक्रिया कहलाती है तन्यता भाई, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे किसी भी धातु को पतले चादर में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कहा जाता है, आघातवर्धनीयता कहलाता है। सैंतीस नंबर प्रश्न है सबसे अधिक कठोर कौन सा है, तो भाई हीरा है, यानी कि सबसे अधिक कठोर पदार्थ अगर कोई है तो इस धरती पर हीरा को माना गया। धातु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भाई, तो एक दो तीन इलेक्ट्रॉन, यानी कि किसी भी धातु की पहचान करने के लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि धातु कठोर होता है और धातु कठोर नहीं होता है, क्योंकि धातु का कठोरता और नहीं कठोरता का भी बहुत सारा अपवाद है। इसलिए मैं कहूँगा कि धातु का वैलेंसी इलेक्ट्रॉन निकालकर वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकाल करके पता किया जा सकता है कि ये धातु क्या धातु, यानी कि जिसके बाहरी कोष में यानी वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक दो तीन आए तो समझ लेना वो धातु है, पाँच छः सात आए तो वो अधातु है। पारा की परमाणु संख्या अस्सी होता है। कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक है, तो ग्रेफाइट।
तो यहाँ कुल मिला जुला करके यहाँ पर आपका पूरा का पूरा जो lesson 3 था, ठीक है ना, इस lesson 3 का नाम क्या था, धातु अधातु, जो पूरे अच्छे ढंग से जितना भी objective बन जाने वाला था पूरा का पूरा objective जो है ना आपके बीच मैंने शेयर कर दिया।
तो उम्मीद करते हैं कि ये भी चैप्टर जो धातु एवं अधातु नामक जो चैप्टर था, इससे जितना भी objective था काफ़ी इंपॉर्टेंट लगा होगा, और इंपॉर्टेंट लगा होगा तो क्यों ना वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बहुत ही मेहनत के बाद आप सभी के बीच objective में शेयर कर रहा हूं, तो गुरुदक्षिणा के रूप में कम से कम लाइक तो ज़रूर बनता है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।